आज आप देख रहे हो कि कितनी महान महान हस्तियां, सेलिब्रिटियां कंगना जैसी हमें monkey बोल रही हैं, कह रही हैं कि ये नेशन बिल्डिंग में मदद नहीं कर सकते। और हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के पास उस कंगना से मिलने का वक्त है। चार दिन पहले का आपने उसका TWEET देखा होगा, जो लोग इस तरीके से सोच रहे हैं। मतलब हमने ये गुहार लगाई थी कि सरकार को लोग हमारी मदद करें और कहें कि भाई ये हाल चल रहा है देश में, तो लोगों ने इल्जाम लगाने शुरू कर दिए कि ये तो नौजवान वो है ही नहीं जो रोजगार मांग रहा है। इन सबको देखते हुए हमारी ये लड़ाई खत्म नहीं होगी। कैसे आप हिम्मत हार सकते हो? क्या हम एक अटेम्प्ट में सेलेक्ट ना होने के बाद दोबारा सेलेक्ट नहीं होते? होते हैं लोग, चार चार अटेम्प्ट में भी सेलेक्ट होते हैं, बराबर मेहनत करते हैं। तो अपनी हार मत मानिए इसे, ये मत सोचिए कि ये हमारी हार है, किसी भी तरीके से ये हमारी हार नहीं है। अरे ठीक है, TWITTER कैंपेन को गलत ले लिया, नहीं देखा, वक्त नहीं मिला होगा, बहुत सारे जरूरी काम है प्रधानमंत्री जी के पास, उनको जाके स्टेडियम के उद्घाटन भी करने हैं और भी काम करने हैं, उनको अभी बंगाल में सभा भी करनी है, चुनाव की प्लानिंग भी करनी है, परेशान क्यों होते हैं? अब हमने तरीका।
जो कंगना है, ऐसे ऐसे लोग बोल रहे हैं बेशरम। उन्होंने अभी क्या किया कंगना ने, उसने अभी रीट्वीट किया, ये जो modi rojgar do हमने कैंपेन चलाया इसका मजाक उड़ा रही थी कि ऐसे ऐसे बंदरों को जॉब मिलेगी, तो एक वीडियो शेयर करके। जितना नॉलेज कंगना को मैं बोल रहा हूँ तुम्हारे यहाँ पर है ना, इतना तो उंगलियों में लेकर घूमते हैं ये एस्पिरेंट्स, समझ रहे हो? इतना तो ये भूल जाते हैं जितना तुम्हारे खोपड़े में यहाँ पर ज्ञान है। झांसी की रानी का रोल करने से कोई झांसी की रानी नहीं बन जाती है, हैं? ऐसे अगर बन जाती है तो अपने अमरीश पुरी साहब जो हैं इतने अच्छे इंसान थे, उन्होंने तो गुंडों के रोल किए थे, उनको जेल के पीछे डाल देना चाहिए था हमें, खुद को झांसी की रानी समझती है।
नौकरी के लिए कल TWEET अभियान चला रहे थे, उस TWITTER अभियान में पार्टिसिपेट करने वालों को इन्होंने डायरेक्टली और इनडायरेक्टली कहा कि वो डिजर्व नहीं करते और बंदर की उपाधि इन्होंने दी। पहली चीज तो इन्हें यह पता होना चाहिए कि ये जो वीडियोस इस तरह की दिखाई गई है, ये कोई किसी कंपटीशन के एग्जाम की तैयारी करने वाले विद्यार्थी की कोई वीडियो नहीं है। फिर ये चीज है कि पूरा हिंदुस्तान में, चलो मान भी लिया कि ये पांच छह लोग ऐसे हैं जिन्होंने बहुत ही छोटे-छोटे सवालों के जवाब नहीं दिए, तो क्या आप इन पांच छह लोगों से मिलकर हिंदुस्तान के युवाओं का आंकड़ा लगाएंगे? ये पांच छह लोग क्या डिसाइड करेंगे कि हिंदुस्तान का युवा टैलेंटेड नहीं है? जब इन युवाओं की आप लोगों को वोट की जरूरत होती है, आप लोगों को सपोर्ट की जरूरत होती है, अपनी मूवी को बहुत अच्छे लेवल पर प्रमोशन में जरूरत होती है, तब तो आप इनके साथ में। और आपने अभी तक ऐसा कर भी क्या दिया? आपने ऐसा अभी तक क्या कर दिया कि आपको ये बेरोजगार बंदर दिखने लग गए? आपको खुद नहीं पता होगा, आप लोगों की हालत यह है कि आपको खुद नहीं पता। साथ में एक वीडियो को और शेयर करते जिसमें आप जैसे सेलिब्रिटी से यह पूछा गया कि राष्ट्रगान कितने सेकंड में गाया जाता है, आपको ये नहीं पता। आपको ये नहीं पता कि लिखा किसने, आपको नहीं पता, ट्रांसलेट किन्होंने किया, आपको नहीं पता। आपको बस एक ही नाम रटा हुआ है, बीजेपी और मोदी जी, आपको इसके अलावा कुछ आता जाता नहीं है। तो बेरोजगारी का आपने किसानों का मजाक बनाया, सब लोगों ने सुन लिया, शांत रहे, आपने वहां भी थू थू करवाई, आपने पंजाब के लोगों ने जाना आना बंद कर दिया। तो बेरोजगारी का अगर ये, ये आप ऐसी हरकतें करेंगे तो ये बेरोजगार फिर आप लोगों को, जो आप लोग आसमान की बुलंदियां छू रहे हो ना, तो जमीन पे आने में समय नहीं लगता। तो इसीलिए बेरोजगारों का मजाक बनाना बंद करिए और आंखों पर जो पट्टी बांध रखी है उसको उतारिए। आप ये बता दीजिए कि यूपीएससी में पिछली बार कितनी वैकेंसी थी और इस बार आपकी सरकार ने कितनी वैकेंसी दी। आप बता दीजिए डीएमआरसी में कौन सा मोटर या दिल्ली मेट्रो में कौन सा मोटर यूज हो रहा है, कब वैकेंसी दी, आपको नहीं पता ना ये चीजें। तो फिर इन दो चार लोगों के मजाक बनाकर आप सब लोगों को बंदर की उपाधि दे रहे हो, तो ये क्या खेल लगा रखा है आप लोगों ने। अब ये हिंदुस्तान का युवा जाग गया है और ये पीछे नहीं हटने वाला है। तो ऐसे मुद्दे पर मेरी सलाह तो यही है कि आप शांत रहिए, अंदर बैठे रहिए, अदरवाइज इससे भी भयंकर भयंकर चीजें आपको सुनने को मिलेगी। तो मैं तो अपने विद्यार्थियों को सभी को यही कहूंगा कि ऐसे लोगों को सबक सिखाएं और जवाब देने में पीछे मत रहिए, जवाब देने में आप पीछे मत रहिए। और ऐसे लोग ये कभी सुधरने वाले हैं नहीं, ये भी पता है आप लोगों को। तो अपना अपनी मुहिम को कमजोर मत होने दो। जब भी ऐसा कुछ, ऐसा कुछ चांस मिले अपना विरोध प्रदर्शन जताने का, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे किसी राज्य में भाजपा हो, हम जताएंगे, हम पीछे नहीं हटेंगे। क्योंकि टिकट का लालच या राज्यसभा में जाने का लालच वो आप लोगों को हो सकता है, बेरोजगार को सिर्फ भर्ती चाहिए और इससे ज्यादा कुछ नहीं चाहिए। Thank you very much, all the very best.